उसे थोड़ी तो अकल होनी चाहिए थी ना। मैंने उसे खास माजी और ईशु का ध्यान रखने के लिए काम पर रखा है। पायल, तुम पानी पियो, इतना गुस्सा मत करो। कल जब वो आ जाएगी तब उससे बात कर लेना। वो ऐसे ही नहीं जा सकती, कुछ तो वजह जरूर होगी। फिर अगले दिन जब उर्मिला काम पर आती है तभी पायल उस पर खूब चिल्लाती है। मेरे को माफ करना दीदी, वो मेरे को एक जरूरी काम के कारण आधे दिन में ही जाना पड़ा, लेकिन मैं तीन बजे गई, एक बजे नहीं। आंटी को भूलने की बीमारी है ना, इसीलिए उन्हें लगा होगा कि एक बज गए हैं। देखो उर्मिला, तुम यहाँ पर काम करने आती हो और अपनी नौकरी से ऐसे बिना कुछ बताए बीच में ही चले जाना तुम्हें शोभा देता है क्या? अब जरा माँ जी की हालत देखो, आज तो भी वो बेहतर महसूस कर रही है, लेकिन कल उनकी तबीयत कितनी बिगड़ चुकी थी। लेकिन दीदी, कल जब मैं यहाँ पर थी तब आंटी जी की तबीयत एकदम टकाटक थी, और अगर मेरे होते हुए उन्हें बुखार आया होता तो मैं यहाँ से कहीं जाती ही नहीं। देवा शपथ। अरे ऐसा भी कौन सा काम आ गया था तुम्हारा जो तुम्हें तीन बजे जाना पड़ा? वो था कोई जरूरी काम दीदी, माफ करना, लेकिन मैं नहीं बता सकती आपको। पर हाँ, इतना जरूर कहेगी कि इस बार जाने दो ना दीदी, अगली बार से मैं इसे बिना बताए कहीं नहीं जाएगी। मैं तुम्हें अब क्या ही कहूँ उर्मिला, पिछले कुछ दिनों से तुमने बहुत परेशान करके रखा है मुझे। खैर चलो, जल्दी से माँ जी के लिए गर्मा गर्म सूप बना दो, फिर दोपहर के खाने की तैयारी करो। ठीक है दीदी। उर्मिला अब सुनीता की बहुत अच्छे से देखरेख करती है और सुनीता कुछ ही दिनों में ठीक हो जाती है। फिर एक दिन, दीदी कल मेरी चिंकी का जन्मदिन है, उसके लिए मेरे को तोहफा खरीदना है और एक छोटा सा केक भी लाना है। क्या आप मेरे को पैसे दे सकती हो क्या? वैसे भी दो दिन बाद पगार तो देनी ही है, तो दो दिन पहले ही दे दो ना प्लीज दीदी। अच्छा ठीक है उर्मिला, ये लो, ये तुम्हारे पगार के पैसे। और हाँ, हमारी तरफ से भी चिंकी को जन्मदिन की बधाई देना। हाँ हाँ क्यों नहीं, जरूर। और आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अगले हफ्ते ही लेके आएगी चिंकी को इधर। हाँ उर्मिला, अगले हफ्ते तो ईशु को भी दो दिन की छुट्टी है, तब चिंकी को तू लेकर आना। उतना ही वो दोनों साथ में समय गुजारेंगे। आखिरकार खेलने कूदने के लिए भी तो उन्हें कोई ना कोई लगता ही है ना। जी आंटी।
सो तो है। फिर एक सुबह, ओफो पायल, मैंने तुम्हें परसों रात को ही कहा था कि ये वाला शर्ट और पैंट लॉन्ड्री में धोने के लिए देना, लेकिन ये अभी तक यही बास्केट में पड़ा हुआ है। देखो अरविंद, जैसे तुम्हें ढेरों काम रहते हैं, वैसे ही मुझे उससे भी ज्यादा काम रहते हैं। मैं घर का और बाहर का सारा काम एक साथ नहीं संभाल सकती और कपड़ों को लॉन्ड्री में जाकर देना और उन्हें वापस लेकर आना, ये मेरा काम नहीं है। ये काम उर्मिला करती है, तो तुम जाकर उसे ही कहो और मेरा दिमाग मत खाओ। अरे बाबा, मैं तो सुबह सुबह ही निकल जाता हूँ ना, और रात को लौटने पर वो तो यहाँ रहती भी नहीं है, तो मैं उसे कैसे बताऊं? एक काम करता हूँ, माँ को बोल देता हूँ, वो उसे बता देगी। अरे ओ महाशय, कहाँ जा रहे हो? तुम्हें याद नहीं है क्या? माँ जी को भूलने की बीमारी है, वो उर्मिला को नहीं बता पाएगी। रहने दो और एक काम करो, अपने ये कपड़े बाहर टेबल पर रख दो, मैं ही बता दूंगी उर्मिला को। ये काम करते करते मेरा दिमाग तो एक दिन फटने ही वाला है, सच में। पायल भी अपने सारे काम निपटाते निपटाते बहुत थक जाती है। ऐसे ही एक रोज उर्मिला काम पर अपनी बेटी चिंकी को लाती है। चलो चिंकी, मैं तुम्हें अपना नया डॉल हाउस दिखाती हूँ। तुम्हें उसमें से जो भी डॉल पसंद आएगी वो तुम अपने साथ लेकर जाना, मेरी तरफ से तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट समझकर। अरे वाह, सच्ची मुच्ची, तुम बहुत अच्छी हो ईशु, शुक्रिया। चिंकी बेटा, कैसा था तुम्हारा जन्मदिन? तुम्हारी माँ ने तुम्हारे लिए तोहफे और केक तो लाया ना इस बार? मुझे सब पता है। अरे नहीं काकी जी, माँ ने मेरे लिए ना तो कोई केक लाया, ना ही मुझे कोई तोहफा दिया, लेकिन कोई बात नहीं, मेरे लिए तो मेरी माँ ही सबसे बड़ा तोहफा है। अरे वाह, इतनी अच्छी सोच है तेरी, वो भी इतनी छोटी सी उम्र में। भगवान तुम्हें खूब खुश रखे बेटा। जाओ खेलो साथ में। धन्यवाद काकी जी। फिर सुनीता पायल के पास जाकर उसे चिंकी की बात बताती है। क्या? हाँ बहू, अब वो बच्ची झूठ थोड़ी ना बोलेगी। और वो कह रही थी कि उर्मिला ने उसे जन्मदिन के अवसर पर कुछ भी नहीं दिया, तो फिर उसने हमसे पैसे क्यों लिए? पिछले कुछ दिनों से उर्मिला के स्वभाव में काफी ज्यादा बदलाव आ गया है और हम उसे इस बारे में कुछ भी नहीं पूछ सकते, और ऐसे पूछना अच्छा भी नहीं लगता। हाँ बहू, तेरी बात भी सच है, जाने दे, लेकिन ये बात सोचने वाली है ना।
इसीलिए मैंने तुझे आकर बताया। उर्मिला से कभी कभार गलतियां हो जाती हैं, पर वो अपना सारा काम बखूबी करती है। चलिए आंटी, आपका खाना भी हो गया है और ईशु भी स्कूल गई है और अब आपका घूमने का समय हो गया है। डॉक्टर ने कहा है ना आपको, जितना हरियाली के बीच घुमाया जाए उतना ही अच्छा होगा आपके लिए। ठीक है उर्मिला, चलो चलते हैं। फिर उर्मिला सुनीता को पार्क में लेकर जाती है, जहाँ पर सुनीता की सहेली भी मौजूद होती है। अरे उर्मिला, मैं तो चल चल कर थक गई रे, मुझे कहीं से पानी लाकर दे दे। वो देख, वहां पानी का बंदोबस्त किया हुआ है। अरे नहीं आंटी जी, क्या आप भी मेरे होते हुए आप बाहर का पानी कैसे पियोगी? मैं जब भी आपको बाहर लेकर निकलती है, सारा बंदोबस्त करके ही निकलती है। आपके लिए मैंने पानी की बोतल लाई है। क्या बात है उर्मिला, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। अगर तू नहीं होती तो पता नहीं मेरा क्या होता। जिस प्रकार से तू मुझे और ईशु को संभालती है, वैसे हमें कोई नहीं संभाल सकता। फिर सुनीता पानी पीती है और उर्मिला को सुनीता की इतनी देखभाल करते हुए देखकर सुनीता की सहेली आश्चर्यचकित रह जाती है। वाकई में सुनीता, ये तेरी काम वाली तो बहुत ही अच्छी है, वरना आजकल के काम वालियां तो बस लालची और कामचोर होती है। हाँ, ये बात तो तूने एकदम सही कही। वैसे उर्मिला, तू मेरे घर पर भी आ जाना काम करने। वो देख मेरी बहू मुझे आधे घंटे के लिए यहाँ पार्क में घुमाने लाई है, लेकिन अभी भी वो अपने फोन में ही लगी पड़ी है। मुझ पर मेरे घर में कोई ध्यान नहीं देता। और अगर मुझे भी तुझ जैसी कोई काम वाली मिल जाए तो मेरी सारी चिंता ही मिट जाएगी। वैसे बात तो आपकी सही है आंटी जी, लेकिन मेरे को दीदी के पास पूरे बारह घंटे की ड्यूटी करनी पड़ती है, उसके बाद ही अपने घर जाती है मैं। अब आप ही बताओ, इतने सारे काम के लोड के बीच में मैं आपके पास काम करने कैसे आएगी? मुमकिन ही नहीं है ना, इसीलिए माफ करना, लेकिन मैं नहीं आ सकेगी। ठीक है उर्मिला, कोई बात नहीं। वैसे अगर तुम्हारी पहचान में कोई और काम वाली हो ना जो बिल्कुल तुम्हारी तरह ही काम करती हो, तो मुझे जरूर बता देना। ठीक है आंटी, मैं पक्का बताएगी आपको। फिर जब दिवाली को कुछ ही दिन बचे होते हैं तभी, अरे दीदी, कल मेरे को मेरे घर की दिवाली की साफ सफाई करने की है, इसीलिए कल मैं नहीं आ पाएगी। क्या? अरे ये तुम क्या कह रहे हो उर्मिला? अरे कल और परसों मुझे भी छुट्टी है, और ऐसे में मैंने ये सोचा कि मैं अगर घर पर रहूंगी तो तुमसे सारी सफाई करवा लूंगी, क्योंकि सफाई करते समय मुझे तुम्हें हर एक चीज बतानी पड़ेगी ना।
अरे देवा, देखो उर्मिला, दिवाली मेरे भी घर में होगी, तुम चाहो तो कल हाफ डे कर देना, दोपहर को चली जाना, लेकिन प्लीज छुट्टी मत लेना। इतनी मुश्किलों से मुझे दो छुट्टियां मिल पाई है और इस बीच में मुझे सारे घर की साफ सफाई करनी ही है। अरे आप चिंता मत करो दीदी, मैं एक काम करती हूँ। मेरी एक सहेली है बसंती, वो भी मेरी तरह काम करती है। कल के लिए मैं उसे यहाँ भेज देती हूँ, वो कर लेगी सारे काम अच्छे से। आप एकदम बिंदास रहो, आखिर एक दिन की ही बात है, चलेगा ना दीदी? हे भगवान, ठीक है उर्मिला, अब क्या ही कर सकते हैं, चलेगा, भेज देना उस बसंती को, लेकिन कल ही भेज देना। एक दिन के लिए तो मैं एडजस्ट कर लूंगी, लेकिन उससे ज्यादा नहीं। परसों तुम ही आ जाना। हाँ दीदी, आ जाएगी मैं। फिर अगले दिन उनके घर नौकरानी बसंती आती है, जो कि बहुत ही सजी हुई होती है। अरे बहू, ये काम करने आई है या फैशन शो करने? इतनी लाली लिपस्टिक कौन लगाता है भला? तो बताओ मेम साहब, कौन से एरिया में से शुरुआत करने की है? मुझे तो पहले ही बहुत लेट हो रहा है, इसलिए मैं झटपट सारा काम करके चली जाएगी। ओ हेलो, झटपट काम करने का क्या मतलब है? सारा काम अच्छे से और वक्त लेकर करना। अरे काय को चिंता करेली हो मेम साहब, बसंती के हाथ में जादू है जादू। मैं जिधर भी छूती है उधर की जगह एकदम चिकनी हो जाती है। हम्म, चलो एक एक करके मैं तुम्हें सारे काम बताती हूँ। फिर पायल बसंती को सारे काम बताना शुरू करती है। पहले एक घंटे में तो वो सारे काम सही से करती है, लेकिन उसके बाद में, अरे ये क्या, यहाँ पर तो तुमने साफ किया ही नहीं बसंती, पहले ये जगह साफ करो फिर दूसरी जगह सफाई करना। क्या? अरे ये मेरा काम थोड़ी ना है मेम साहब। अरे ये तुम्हारा काम नहीं है, इसे तुम्हारा क्या मतलब है? मैंने थोड़ी ना तुम्हें नाचने या गाने के लिए बोला है, सफाई ही करने के लिए बोला है ना। और वैसे भी तुम यहाँ पर सफाई ही करने आई हो। वो बात नहीं है मेम साहब, ये डस्टिंग का काम है, इसलिए मैं ये काम नहीं करेगी। इसके लिए आपको मेरे को एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा। ये तुम क्या बकवास कर रही हो बसंती? हाँ मेम साहब, मेरे को तो उर्मिला ने ऐसा कुछ बताया ही नहीं। अब दूसरे काम फटाफट बताओ, खाली फोकट बैठकर मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है। बसंती की बातें सुनकर पायल को बहुत गुस्सा आता है। फिर अगले दिन, देखो उर्मिला, आइंदा से मेरे घर पर किसी और काम वाली को भेजना भी मत। अरे कल उस बसंती ने मेरा इतना दिमाग खाया कि क्या ही बताऊं।
उसने सिर्फ आधी सफाई की है। डस्टिंग करने का कहा तो बोलती है कि वो अलग से पैसा लेगी। अरे ये भी कोई बात हुई क्या? वो दरअसल बाकी काम वालियां कामों को देखकर ही अलग अलग पैसे लेती है। अब मेरी तो यहाँ पर बारह घंटे की ड्यूटी है ना, इसीलिए मैं इसमें सारे काम कर देती है, वरना मैं भी आपके लिए अलग अलग रेट लगाती। पर आपने कहा तो मैं फिर कभी नहीं बुलाएगी किसी और काम वाली को। और हाँ दीदी, इतना संभाल कर लेने के लिए शुक्रिया। अरे ये शुक्रिया वगैरह बाद में बोल लेना। अब चलो, जितनी सफाई बची है वो आज किसी भी हाल में पूरी करनी ही है, वरना सारा बचा हुआ काम कल पर चला जाएगा और कल तो मैं ऑफिस जाऊंगी तो तुम्हें यहाँ पर बताने वाला कोई नहीं रहेगा। हाँ दीदी, हम सारा काम आज ही निपटा लेंगे ताकि मेरे को भी बाद में टेंशन न हो। फिर उर्मिला सफाई करने चली जाती है। ऐसे ही एक दिन, आंटी जी मेरा सारा काम तो हो गया है, बस एक घंटे की ही ड्यूटी और बाकी है। लेकिन मैं सोच रही है कि आज एक घंटा काम जल्दी हुआ है तो मैं अभी चली जाती हूँ। अब आप ही बताओ मेरे को, जाऊँ या रुकूं? मेरे कपड़े तो अलमारी में ठीक से रख दिए ना? हाँ आंटी जी, वो तो कब का रख दिए मैंने। ठीक है फिर तू जा और कल जल्दी आना, लेट मत करना। ठीक है आंटी जी, चल आती है मैं, बाय। उर्मिला उस दिन एक घंटा जल्दी चली जाती है, लेकिन कुछ ही देर बाद ईशु तो अभी ट्यूशन गई है और आज उसे आने में देर होगी। एक काम करती हूँ, मैं तब तक पास के मंदिर होकर आती हूँ। आज शाम में वहां पर बहुत सुंदर भजन होने वाला है। फिर सुनीता मंदिर चली जाती है, लेकिन वहां से लौटते समय वो भूलने की बीमारी के कारण घर का रास्ता ही भूल जाती है। ये गली या वो गली, हे भगवान, अब मैं घर कैसे जाऊंगी? मुझे तो रास्ता भी याद नहीं है। तभी अचानक से एक तेज रफ्तार की गाड़ी से टकरा कर सुनीता का बुरा एक्सीडेंट हो जाता है और वहां पर लोग इकट्ठा हो जाते हैं। अरे बाप रे, हमें इन आंटी को फौरन हॉस्पिटल लेकर जाना चाहिए। हाँ, और लगता है ये इनका फोन है, इसमें लास्ट डायल नंबर पर कॉल लगाता हूँ और उन्हें भी बता देता हूँ। लास्ट डायल नंबर पायल का ही होता है और वो आदमी पायल को कॉल लगाता है। तब पायल ऑफिस में काम कर रही होती है। क्या माँ जी का एक्सीडेंट हो गया। लेकिन ऐसे कैसे? उर्मिला उर्मिला कहाँ पर है? और उसके होते हुए माँ जी का एक्सीडेंट कैसे हो गया? अरे भाभी जी, यहाँ काकी जी अकेली ही थी, उनके साथ और कोई भी नहीं था, और अब हम उन्हें लेकर सिटी हॉस्पिटल जा रहे हैं, तो आप भी सीधे वहीं पर आ जाइए। क्या उनके साथ कोई भी नहीं था? अच्छा ठीक है, आप प्लीज मेरी माँ जी के साथ ही रहिए और उन्हें फौरन हॉस्पिटल लेकर जाइए। मैं मैं भी पहुंच रही हूँ वहां पर। अब आगे क्या होगा जानने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। विराट के चले जाने के बाद आरोही समर के पास जाती है। समर बेटा, तुम्हारे पापा क्या कह रहे थे तुमसे? कुछ नहीं मम्मा, वो मेरे साथ बस खेल रहे थे और बता रहे थे कि दादी और दादू मुझे बहुत याद करते हैं। सच कहूँ मम्मा तो मुझे भी उनकी बहुत याद आती है। क्या हम फिर से वहां पर नहीं जा सकते? नहीं समर, ये अब मुमकिन नहीं है, क्योंकि अब हमारा उन लोगों से कोई नाता नहीं है। वो लोग बस अच्छा होने का दिखावा करते हैं, लेकिन असलियत तो कुछ और ही है। लेकिन मम्मा, देखो समर, अब मुझे इस विषय पर कोई बात नहीं करनी और तुम अपने पापा से फिर से नहीं मिलोगे। मैंने उन्हें यहाँ आने से मना कर दिया है। चलो अब अपना होमवर्क करो। बेचारा समर कुछ नहीं कह पाता। ऐसे ही एक दिन ऑफिस में आरोही का बॉस उसे सबके सामने खूब सुनाता है। आरोही, तुम्हारा ध्यान कहाँ पर है? अरे तुम्हारे उस गलत प्रेजेंटेशन के कारण क्लाइंट्स बुरा मान गए हैं और उन्होंने हमारे साथ डील पक्की ही नहीं की। माफ कीजिए सर, मैंने तो बस एक गलती ही की थी, लेकिन बाकी का पूरा प्रेजेंटेशन एकदम सही था। मैं सच कह रही हूँ सर। अरे चुप रहो, पहला मौका ही आखिरी मौका होता है। अगर पहली बार में ही तुम किसी के साथ इस तरह से पेश आओगी तो सामने वाला और तुमसे क्या उम्मीद रखेगा। देखो आरोही, मैं तुम्हें आखिरी चेतावनी दे रहा हूँ, काम पर ठीक से ध्यान दो और अपनी निजी जिंदगी और काम दोनों को अलग-अलग ही रखो, वरना ये तुम्हारे लिए मुश्किलें पैदा कर सकता है। ठीक है सर, मैं समझ गई। आरोही को बहुत बुरा लगता है। फिर घर आकर वो अपना कमरा बिखरा हुआ देखती है। ये सब क्या है समर? खिलौने कहीं पर तो किताबें कहीं पर, पूरे कमरे को कबाड़खाना बनाकर रख दिया है तुमने। माफ कीजिए मम्मा, लेकिन अभी अभी मेरे दोस्त गए हैं ना, इसीलिए इतना गंदा पड़ा है। लेकिन आप चिंता मत कीजिए, मैं अभी साफ कर देता हूँ। और मम्मा, आपने मेरे लिए क्राफ्ट किट लाई क्या, जो मैंने आपको लाने के लिए कही थी? नहीं लाई बेटा। क्या मम्मा, अब मैं क्या करूँगा? मुझे प्रोजेक्ट बनाकर देना है कल। अरे इंसान हूँ मैं, कोई मशीन नहीं। मेरा इंतजार करने से बेहतर यही होता कि तुम जाकर नानू के साथ लेकर आते उसे, और मैं क्या क्या संभालूं। बस सर दर्द देने के अलावा तुम्हें आता ही क्या है? नालायक कहीं के, अब दफा हो जाओ यहाँ से। बेचारा समर इस पर भी कुछ नहीं बोल पाता और चुपचाप वहां से चला जाता है। तभी वहां पर सुनीता आती है। क्या हुआ है बेटा, क्यों उस बेचारे पर चिल्ला रही है? अरे चिल्लाऊं नहीं तो क्या करूं माँ, चॉकलेट दूं क्या उसे? अरे घर आते ही ये बिखरा हुआ कमरा देखने को मिला, ऊपर से महाशय ने अभी तक क्राफ्ट किट भी नहीं लाया है। आखिर मैं बाहर का काम संभालूं या घर का काम संभालूं? पक चुकी हूं मैं ये सब कर करके। देख बेटा, वो एक छोटा सा बच्चा है और बच्चे अगर सामान नहीं बिखरेंगे तो क्या बड़े बिखरेंगे क्या? और हमारा समर बाकी के बच्चों से काफी अच्छा है, उसके अभी अभी दोस्त गए हैं, वरना अभी तक तो उसने कमरा साफ भी कर दिया होता। और रही बात क्राफ्ट किट की, तो तूने ही उसे कहा था कि वो किट तू उसे ला कर देगी, और अब तू ये बोल रही है कि वो नानू के साथ चला जाता। देखिए माँ, मेरा दिमाग पहले से ही बहुत खराब हुआ है और इस पर आप समर की सफाई देकर और खराब मत कीजिए। पहले ही बॉस ने आज मुझे बहुत लेक्चर दिया है और अब घर में आप शुरू मत हो जाओ। अरे हर किसी को काम का तनाव रहता है, तू कोई दूसरे ग्रह पर जाकर काम नहीं करती, इसीलिए ये काम की बातें तुम मुझसे कर ही मत। और अपने काम का गुस्सा इस तरह बच्चे पर निकालना सही नहीं है। आज किया है लेकिन दोबारा मत करना। सुनीता की बातें सुनकर आरोही और ज्यादा गुस्सा हो जाती है, लेकिन वो अपनी माँ को कोई जवाब नहीं देती। ऐसे ही एक रोज आरोही अपने दोस्त अरविंद के साथ घूमकर देर रात घर लौटती है। बाय अरविंद, मिलते हैं कल ऑफिस में, गुड नाइट। हाँ आरोही, बाय, गुड नाइट। उन दोनों को साथ में उनकी पड़ोसन उमा देख लेती है। हे भगवान, ये आरोही तो शादीशुदा है और फिर भी एक गैर मर्द के साथ ये सब कर रही है। नहीं नहीं, ये बात तो मुझे कल सुबह तक सुनीता बहन को बतानी ही होगी। फिर उमा अगली सुबह सुनीता को सारी बातें बताती है। क्या हाँ सुनीता बहन, अब आप ही बताइए, आपकी बेटी कुंवारी थोड़ी ना है, वो एक सुहागन है, एक बच्चे की माँ भी है, और ऐसे में देर रात तक किसी गैर मर्द के साथ आना ये सब शोभा नहीं देता। मैंने देखा इसलिए सीधा आपको बताने आई हूँ, लेकिन मेरी जगह पर अगर कोई और पड़ोसी होता ना तो वो पहले पूरे मोहल्ले में ढिंडोरा पीटती और उसके बाद वो आपको बताती। हाँ उमा बहन, ये बात तो आपने एकदम सही कही और धन्यवाद, आपने ये बात बताकर बहुत अच्छा किया। मैं अपनी बेटी को जरूर समझाऊंगी। फिर सुनीता और जगजीत दोनों गुस्सा होकर आरोही को खूब सुनाते हैं। अरे मैं शादीशुदा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि मैं किसी आदमी के साथ घूम फिर नहीं सकती। वो लड़का मेरा कलीग है माँ, और हम दोनों सिर्फ अच्छे दोस्त हैं। आरोही बेटा, हम तुझे ये नहीं पूछ रहे कि तेरा उसके साथ क्या रिश्ता है, लेकिन पति होने के बाद भी तू बाकी आदमियों के साथ ऐसे घूमती रहेगी तो कैसे चलेगा बेटा? लोग तो नाम रखेंगे ही ना। और सोच, अगर समर ने तुझे देख लिया होता तब क्या होता? क्या जवाब देती तू अपने बेटे को? दोस्ती सबके साथ कर, चाहे लड़का हो या लड़की, लेकिन दोस्ती इतनी भी गहरी नहीं होनी चाहिए कि वो लोगों की नजर में आ जाए। अरे बस करो आप दोनों, जब देखो तब भाषण देते रहते हो, और मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूँ, मुझे भी समझ आता है और मेरा मन अच्छे से जानता है कि क्या सच है और क्या झूठ है। दुनिया गई तेल लेने, मुझे उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता, जिसे जो बोलना है बोलने दीजिए। अरे ये क्या बदतमीजी है तेरी? हाँ, हम लोग एक समाज में रहते हैं और यहाँ पर इस तरह का व्यवहार नहीं चलता बेटा। आरोही अपनी माँ की एक नहीं सुनती और वो वहां से चली जाती है। कुछ नहीं हो सकता इस लड़की का। और देखना सुनीता, एक दिन इसकी यही जिद इस पर बहुत भारी पड़ने वाली है। फिर एक दिन जब आरोही ऑफिस से घर आती है तभी समर अपने कमरे में होता ही नहीं। फिर वो नेहा के पास जाती है। अरे नेहा, समर कहाँ चला गया? वो नंदोई जी आए थे, आज हसमुख काका का जन्मदिन है ना, इसीलिए वो समर को लेकर गए हैं। क्या विराट की ये हिम्मत? मैंने उसे इतना कहा, लेकिन उसके बाद भी वो समर को उस घर में लेकर गया है, वो भी पापा जी के जन्मदिन के लिए। नहीं, तुमने ये हरकत करके बहुत गलत किया है विराट। आरोही गुस्से में आग बबूला हो जाती है और फौरन अपने ससुराल पहुंचती है, जहां पर समर अपने दादू के साथ उनके जन्मदिन का केक काट रहा होता है। ये लीजिए दादू, आ कीजिए। वाह बेटा, क्या स्वादिष्ट केक है, आपके पोते की ही पसंद है पापा। शुक्रिया मेरे जिगर के टुकड़े।
अरे बंद करो ये तमाशा। आरोही, तुम यहाँ पर? विराट, मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि मेरे बेटे से मिलने की कोशिश भी मत करना, और उसके बाद भी तुम उसे यहाँ पर लेकर आए हो। शायद तुम्हारी याददाश्त थोड़ी कमजोर हो गई है आरोही। मैंने जाते जाते तुमसे ये भी कहा था कि चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे मेरे बेटे को मिलने से कोई नहीं रोक सकता। और आज उसके दादाजी का जन्मदिन है और इसीलिए वो आज यहीं पर रहेगा। अरे चुप रहो। और समर, चलो मेरे साथ, चलो। अरे नहीं बहू, आज के दिन तो रहने दे इसे यहाँ पर। प्लीज आज के दिन ऐसा कुछ भी मत कर, मैं तुझसे विनती करता हूँ। पापा, आपको ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है। और ये होती कौन है ये सब करने वाली? समर पर जितना हक इसका है उतना ही हक मेरा भी है। बहू मान जाना, अरे कब तक ये गुस्सा रहेगी? और इन सब का समर पर कितना बुरा असर हो रहा है ये भी तो देख। इस नन्ही सी उम्र में उसे अपने माता पिता के झगड़े देखने पड़ रहे हैं। अरे आपको ये सारे झगड़े तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन उन झगड़ों का क्या जो आप मेरे साथ किया करती थी? देख बहू, उस वक्त तू गलत थी, इसीलिए हमने तेरे साथ झगड़े किए, और झगड़ों के बाद हमेशा हम ही तेरे पास आए हैं और आज भी वही कर रहे हैं, क्योंकि हमारे मन में इतनी मेल नहीं है जितनी कि तेरे मन में है। हाँ है मेरे मन में मेल। और देखिए, मुझे आप लोगों से बात करना तो क्या, आप लोगों की शक्ल देखना भी मंजूर नहीं है। इतना कहकर आरोही समर को लेकर जाती है। आरोही रुक जाओ आरोही। समर को ऐसे जाते देखकर हसमुख भी बेचारा भावुक हो जाता है। वही जब ये सारी बातें आरोही के मायके वालों को पता चलती है तभी, नहीं दीदी, आपने ये सब सही नहीं किया है। अरे अगर आपको उन लोगों से कोई वास्ता नहीं रखना है तो आप मत रखिए, लेकिन इस सब में आप समर को क्यों पिसवा रही हो? हाँ दीदी, आप चाहे कुछ भी कहो, नंदोई जी समर के पिता हैं और उनका समर पर पूरा अधिकार है। और समर को भी तो अपने दादा दादी के साथ वक्त बिताने की इच्छा होती होगी ना, अपने पिता के साथ भी घूमने की इच्छा होती होगी, खेलने की इच्छा होती होगी। इसीलिए आप समर को उन लोगों से दूर मत कीजिए। माँ, अरे आप दोनों बेटा बहू से कह दो कि ये दोनों मुझे ना सिखाएं, मैं उनसे उम्र और हैसियत दोनों में बड़ी हूँ, तो अपनी हद में रहकर बात करें। अरे क्या गलत कह रहे हैं ये दोनों, बिल्कुल सही कह रहे हैं। झगड़ा तेरा हुआ है, समर का नहीं। अरे तू जो हरकतें कर रही है ना, ये सब देखकर कल को कहीं ऐसा ना हो जाए कि समर खुद तुझे छोड़कर अपने पिता के पास चला जाए। इसीलिए समय रहते ही अपनी गलतियां सुधार दे बेटा।
सबके समझाने के बावजूद भी आरोही किसी की एक नहीं सुनती और अपनी ही मनमानी करती है। और इन सारे झगड़ों के बाद जब सुनीता आरोही के ससुराल वालों से बात करने के लिए उनके घर पहुंचती है, तब उनकी सारी बातचीत सुन लेती है। अरे कैसी लड़की है ये, सारी गलती उसी की थी, उसी की हरकतों के कारण झगड़ा हुआ था उस दिन और उसने खुद ने ही घर छोड़ दिया। और नहीं तो क्या, ना तो वो जल्दी उठती थी, ना ही समर पर ठीक से ध्यान रखती थी। घर का सारा काम तो मैं ही करती थी और इसके बाद भी बदतमीजी तो इतनी कि पूछो मत। और ऊपर से नौकरी का घमंड और बस अपना ही स्वार्थ देखती थी। उस रात भी उसी की गलती थी, उसे पहले से पता था कि घर पर मेहमान आए हुए हैं, लेकिन उसके बाद भी वो पार्टी करके आई और वो भी एकदम नशे में धुत होकर। और जब हमने उसे डांटा तो अगले दिन खुद ही चली गई घर छोड़कर। उनकी यह सारी बातें सुनकर सुनीता घर के अंदर आती है। अरे ये सब आप क्या कह रहे हैं? इसका मतलब इसी कारण से आरोही ने घर छोड़ा था? अरे माँ जी, आप यहाँ पर? हाँ बेटा, अब मुझे सच सच बता, क्या वो यही कारण था? हाँ माँ जी, यही है वो वजह। और माफ कीजिए, मैंने ये बात आपको कभी नहीं बताई क्योंकि ये सब सही नहीं था। अपनी बीवी की इज्जत का मान रखते हुए मैंने ये बात इस घर की चार दीवारों में ही रखी थी। अच्छा हुआ जो आज मुझे सारी सच्चाई पता चल गई। आरोही ने बहुत गलत किया है, लेकिन अब मैं उसे सबक सिखा कर ही रहूंगी। फिर सुनीता सीधे अपने घर चली जाती है और वो आरोही को खूब सुनाने लगती है। क्या इसका मतलब उन तीनों ने आपके अच्छे से कान भरे हैं? अरे आपको क्या लगता है कि मैं कभी शराब पी सकती हूँ? हाँ, मैंने एक बार गलती से पी ली थी, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मैं एक शराबी हूँ और बार-बार पीती हूँ। अरे बेशरम लड़की, सिर्फ उतनी ही वजह नहीं है, तेरी और भी अनगिनत गलतियां हैं जिस कारण तेरे ससुराल वालों ने उस दिन अपने सब्र का बांध तोड़ दिया था और खूब सुनाया तुझे, और सुनाते भी क्यों नहीं, आखिर कितने दिनों तक वो तेरे नखरे सहते। मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि तू इतनी निर्लज्ज निकलेगी। छी, अरे तू एक माँ है, बच्चा अपनी माँ से ही सीखता है। जरा ये तो सोच, इन सब का तेरे बेटे पर क्या असर होगा।
और मुझे तो उन लोगों में कोई खोट नजर नहीं आती, क्योंकि जो उसने उनके साथ किया है वही ये हमारे साथ भी करती है। खुद को कितनी महान समझती है और किसी के बारे में सोचती भी नहीं, यहाँ तक कि अपने खुद के बेटे समर के भी बारे में नहीं सोचती। देख बेटा, अगर तू चाहती है कि सब तेरे साथ अच्छे से पेश आए तो पहले तो खुद अच्छी बन जा, फिर दूसरों से उम्मीद रख। बेवकूफ कहीं की। ठीक है, अगर आप सबको भी यही लगता है कि सारी गलती मेरी ही है तो मैं आप लोगों के साथ भी नहीं रहूंगी। अरे वो लोग तो पराए थे, लेकिन आप लोग मेरे अपने होकर भी मुझे नहीं समझ पा रहे, और आज आप लोगों ने भी मुझे घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया है। लेकिन अब बस, अब और तकलीफ मैं आप लोगों को नहीं दूंगी। अब से मैं और मेरा बेटा अकेले रहेंगे, हमें किसी की जरूरत नहीं है। आरोही का ये फैसला सुनकर घर के सभी लोग चौंक जाते हैं। अब आगे क्या होगा जानने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। उस आदमी को देखकर वर्षा फौरन नीचे चली आती है और तभी वो देखती है कि वो पास ही के रेस्टोरेंट गोल्डन हाइट का डिलीवरी बॉय है। ये लीजिए मैम, आपका पार्सल। शुक्रिया, ये रहे आपके पैसे। Thank you ma'am. तभी सुहानी देखती है कि वहां पर वर्षा खड़ी है। अरे वर्षा भाभी, आप इतनी रात गए यहाँ पर क्या कर रही हो? अरे सुहानी, मैं तो टेरेस पर थी और ऊपर से मैंने तुम्हें देखा, इसीलिए नीचे चली आई। लेकिन तुमने इतनी रात गए रेस्टोरेंट से खाना क्यों मंगवाया है? ये कोई टाइम है क्या सुहानी? वो भाभी, आज मैंने ठीक से खाना ही नहीं खाया था, इसीलिए मुझे भूख लग गई और मैंने खाना मंगवा लिया। अनुज भैया ने मेरे इस नए स्मार्टफोन में खाना मंगवाने का ऐप भी डाल दिया था, इसीलिए मुझे मंगवाना आ गया। अच्छा, ऐसी बात है क्या? लेकिन क्या मंगवाया है तुमने? और मंगवाया तो सही, लेकिन पीछे के गेट से क्यों आया वो? अब आगे के गेट में सारे गार्ड इस समय सो रहे होंगे ना, तो खामोखा मेरे काम से उनकी नींद टूट जाती, इसीलिए मैंने इसे पीछे के गेट से बुलाया। और मैंने रेस्टोरेंट की स्पेशल थाली मंगवाई है। मुझे तो सादा खाना ही पसंद है ना, आपको तो पता ही है। चलिए अब मैं चलती हूँ, शुभ रात्रि। इतना कहकर सुहानी वहां से चली जाती है। फिर अगली सुबह वर्षा ये बात स्वाति को बताती है। क्या बात कर रही हो भाभी?
अरे ये तो बड़ी ताज्जुब की बात है, चार दिन नहीं हुए इसे फोन इस्तेमाल करे और उसे तो खाना मंगवाना भी आता है। ये लड़की तो बड़ी तेज है। हाँ स्वाति, मुझे भी ये बात बहुत अजीब लगी। कह रही थी कि देवर जी ने सिखाया है उसे, फिर भी उसका बर्ताव मुझे कभी समझ नहीं आता। हाँ भाभी, मुझे भी। सुहानी अब समय के साथ साथ काफी मॉडर्न होने लगती है। वो फैशनेबल कपड़े पहनती है और दूसरों को देखकर पार्लर भी जाने लगती है। ये देख उसकी दोनों भाभियां आश्चर्यचकित रह जाती है। फिर एक रोज, ए राम जी, मेरे हाथ और पैर दोनों बड़े दर्द कर रहे हैं। अरे स्वाति, जरा मालिश कर देना मेरी। लेकिन माँ जी, मेरे हाथों में तो छाले आ गए हैं। वो मैंने कल सिलबट्टे पर मसाले कूटे थे ना। अब क्या करें, हमारे बंगले में दूसरों के जैसे खाना बनाने के लिए नौकर जो नहीं है, इसीलिए घर की बहू को ही सारा खाना बनाना पड़ता है। ज्यादा चपड़ चपड़ मत कर, हमारे खानदान की यही रीत है। बाकी सारे कामों के लिए नौकर चाकर चल सकते हैं, लेकिन रसोई के काम तो घर की लक्ष्मी यानी घर की बहू ही करेगी। हम्म, अच्छा सुहानी, तुम ही कर दो ना माँ की मालिश। लेकिन स्वाति भाभी, मैंने अभी अभी तो ये सुंदर नेल्स बनाए हैं। मुझे पड़ोस की लड़कियों ने कहा कि ये तुम पर खूब जचेगा, इसीलिए मैंने भी बनवा लिए। और माँ, अगर मैंने आपकी मालिश कर दी तो ये नेल्स टूट जाएंगे। माफ कर दो मुझे, लेकिन मैं आपकी मालिश नहीं कर पाऊंगी। कोई बात नहीं बिटिया, वर्षा तो अभी बाहर गई है, वो आएगी तब कर देगी मेरी मालिश। नहीं माँ, जाने दो, कितनी बुरी बेटी हूँ मैं। आप और पापा मेरे लिए कितना कुछ करते हो और एक मैं हूँ जो आपकी मालिश भी नहीं कर सकती क्या? नहीं, मैं तो आपकी मालिश करके ही रहूंगी, फिर चाहे मेरे नाखून ही टूट जाए। अरे नहीं बेटी, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर तूने मेरी मालिश भी नहीं की तो मुझे कोई बुरा नहीं लगेगा। तू बैठ और आराम कर। नहीं माँ, मैं बहुत बुरी हूँ। ओ गॉड, ये लड़की तो फिर से शुरू हो गई। पता नहीं इसने आश्रम से आध्यात्मिक शिक्षा ली है या फिर किसी नौटंकी करने की डिग्री लेकर आई है। एक बार इसकी नौटंकी शुरू हो गई तो खत्म होने का नाम ही नहीं लेती। हम्म, सुहानी बिटिया, तू चिंता मत कर, वर्षा अभी आती ही होगी, फिर वो कर देगी। सुहानी अब अपने भाइयों के साथ स्विट्जरलैंड भी घूम कर आती है और वहां से आने के बाद उसके हाव भाव तो और भी ज्यादा बदल जाते हैं और सभी ये देखकर काफी चौंक जाते हैं। फिर एक दिन जब घर पर नालिनी की सहेलियां आती है तभी सुहानी बिटिया, ये मेरी सहेलियां है। हेलो आंटी जी, आप सबसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। अरे नालिनी, तुम्हारी बेटी तो हमें नमस्ते करने की जगह हेलो बोल रही है। ये तो आश्रम गई थी ना, तो आते ही ये बदल कैसे गई? हाँ हाँ, कपड़े भी तो देखो इसके। आपकी बात सही है आंटी जी, लेकिन वेशभूषा और भाषा से किसी के व्यक्तित्व और किरदार को पहचाना नहीं जाता, बल्कि उसके कर्म और स्वभाव से पहचाना जाता है। और हाँ, अब मैं अपने आप को आश्रम के बाहर के इस दुनिया में ढालने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन मैं आश्रम में मिली हुई सीख भूली नहीं हूँ। देखा बहनों, शाबाश मेरी बेटी। हम्म, पल में कुछ तो पल में कुछ और, इडियट कहीं की। शांत रहो स्वाति, सुन लेगी तो फिर से नौटंकी शुरू कर देगी। फिर एक दिन जब वर्षा और स्वाति रसोई में काम कर रहे होती है, तभी वहां पर सुहानी आती है। भाभी, मुझे वो बिस्किट खाने थे जो मैंने स्विट्जरलैंड से लाए हैं। वो बिस्किट तो उस नीले वाले डब्बे में रखे हैं। ठीक है भाभी, thank you. अच्छा सुहानी, तुम्हें तो केवल सात्विक भोजन ही बनाने आता होगा ना? चलो अब से हम दोनों तुम्हें बाकी के पदार्थ भी बनाना सिखाते हैं। तुम्हें वो सब तो बनाने आता ही नहीं होगा ना, इसीलिए। धन्यवाद भाभी, लेकिन मुझे उसकी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरी किस्मत आप दोनों जैसी नहीं होने वाली, क्योंकि मैं इस घर की बेटी हूँ और मैं तो किसी ऐसे ससुराल में जाऊंगी जहाँ पर मेरे हाथ के नीचे दस नौकर होंगे और वहां पर मुझे कुछ काम करने की जरूरत ही नहीं होगी। <laughs> अच्छा भाभी, मेरे लिए आधे घंटे बाद वो अदरक वाली चाय भेज दीजिए, वो भी प्याज और पनीर के पकौड़ों के साथ। इतना कहकर सुहानी वहां से चली जाती है, जिसके बाद स्वाति और वर्षा दोनों को खूब गुस्सा आता है। ऐसे ही एक दिन उन्हें अचानक से बिजनेस में बहुत बड़ा प्रॉफिट होता है और वो दोनों भाई अपनी खुशी पूरे परिवार के साथ बांटते हैं। वाह वाह अनुज भैया, माधव भैया, आपको बिजनेस में इतना प्रॉफिट हो गया तो आप मुझे एक नई कार दिला दो ना। मुझे हर रोज ड्राइवर का इंतजार करना पड़ता है और उसी के साथ जाना पड़ता है। जब मेरे पास मेरी नई कार आएगी तब मैं खुद उसे चलाना सीख कर कहीं भी आराम से जा पाऊंगी। पर सुहानी, कार चलाना तो काफी घातक हो सकता है ना। और जहां तक मुझे पता है तुमने तो कभी साइकिल भी नहीं चलाई होगी। नहीं भाभी, हमारे आश्रम में मुझे एक दिन एक नेक व्यक्ति ने साइकिल भेंट स्वरूप दी थी, इसीलिए मुझे साइकिल चलानी आती है और मुझे हमेशा से ही कार भी चाहिए थी। हाँ तो उसमें कौन सी बड़ी बात है सुहानी, तुम्हारे ये दोनों भाई है ना, ये दे देंगे तुम्हें कार। हाँ पापा, हम जरूर देंगे। अरे वाह, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। अब सुहानी के पास नई कार भी आ जाती है और उसे कार सिखाने के लिए रोजाना एक ट्रेनर भी आता है। अब ऐसे ही वो अपने परिवार वालों से खूब सारी महंगी चीजें लेती ही रहती है। फिर एक रोज जब दोनों भाई हिसाब किताब करने बैठते हैं, माधव भैया, पिछले महीने तो कुछ ज्यादा ही खर्चा हो गया, इतना खर्चा तो हमने आज तक नहीं किया है। हाँ अनुज, सच कह रहा है तू, बहुत खर्चा हो गया हमारा। अब आंखें बंद करके अपनी लाडली दुलारी चुटकी पर खर्च करते रहोगे तो उसका नतीजा तो यही होगा ना, और नहीं तो क्या। अरे हम अगर कुछ मांगते हैं तो आप लोग चार ताने देते हो, दस बार मुंह बनाते हो, लेकिन इतने सालों बाद बहन क्या आ गई घर पर। आप दोनों और माजी पापा जी चारों बस बेहिसाब खर्चे ही करते जा रहे हो, और इस सब की जरूरत ही क्या है, और नहीं तो क्या। अब बस बहुत हो गया, वो इस घर में पुरानी हो चुकी है, कम कर दो अब उसके लाड़ प्यार। हाँ स्वाति, शायद तुम सही कह रही हो। हाँ अनुज, शायद भावनाओं में बहकर हम लोगों ने कुछ ज्यादा ही खर्चा कर दिया। ये सारी बातें सुहानी सुन लेती है और वो गुस्से में आग बबूला हो जाती है और रो पड़ती है। भैया, ये दोनों भाभियां मेरे बारे में क्या सोचती है ये मैं पहले से जानती थी, लेकिन आप दोनों के मन में भी मेरे लिए इतना मेल है, ये मैंने कभी नहीं सोचा था। आप दोनों ने मेरे साथ बहुत बुरा किया है। अरे चुटकी, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ चुटकी, प्लीज रो मत और एक बार हमारी बात सुन। नहीं भैया, अब मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी। लो, हो गई इसकी नौटंकी शुरू। फिर सुहानी रोते रोते नालिनी और विजय के पास जाकर सब कुछ बताती है। अनुज, माधव, तुम दोनों ऐसा सोच भी कैसे सकते हो? अरे हमारे पास पैसों की कमी है क्या? हमारे घर की बेटी इतने सालों बाद वापस आई है और तुम दोनों एक एक पैसे का हिसाब कर रहे हो। अरे इतने नीचे कैसे गिर सकते हो तुम दोनों? लेकिन पापा, आप जैसा सोच रहे हो वैसा कुछ भी नहीं है। हमारा विश्वास करो, हम बस साधारण सी बातचीत कर रहे थे। हाँ पापा, सुहानी ने गलत समझ लिया। नहीं पापा, स्वाति भाभी और वर्षा भाभी, ये दोनों इन दोनों को भड़का रही थी और मेरी बुराइयां कर रही थी। स्वाति, वर्षा, तुम दोनों की हिम्मत कैसे हुई ये सब करने की? माँ जी, माफ कीजिए, लेकिन ये बात सच है कि सुहानी के आने के बाद खर्चे कुछ ज्यादा ही बढ़ रहे हैं और अगर ऐसे ही चलता रहा तो कैसे चलेगा माँ जी? हाँ माँ जी, पापा जी, नया नया तो सब ठीक था, लेकिन अभी तो इसे आकर लगभग तीन महीने हो चुके हैं और ऐसे में इसे भी समझना चाहिए कि घर में हमें कितना खर्चा करना चाहिए और कितना नहीं। अरे हम दोनों तो इस घर की बहुएं हैं और आपने तो हमें अच्छी तरह से समझाया है कि हमें घर पर कितना खर्चा करना चाहिए, लेकिन ये तो इस घर की बेटी है और आप लोगों का भी इसके प्रति कुछ फर्ज बनता है। उल्टा इसे तो हमसे कुछ ज्यादा ही समझदार होना चाहिए, क्योंकि ये तो आश्रम में पली बड़ी है, लेकिन इसमें समझदारी नाम की कोई चीज ही नहीं है। देखा ना माँ, देखा आप दोनों ने, इन दोनों के मन में मेरे लिए कितनी कड़वाहट भरी है। वर्षा स्वाति, बिजनेस को चलाने वाले मालिक विजय जी हैं और अगर उन्हें अपनी बेटी पर खर्चा करने के लिए कोई एतराज नहीं है तो तुम दोनों के पेट में क्यों दर्द हो रहा है? छी, तुम चारों मेरी बेटी के साथ इस तरह से पेश आओगे ये मैंने कभी सोचा नहीं था। तुम दोनों ने इसके साथ बहुत गलत किया है। सुहानी बेटा, मैं तुमसे माफी मांगता हूँ, हमें माफ कर दे, आइंदा से कोई तुझे कुछ नहीं बोलेगा। हाँ सुहानी बिटिया, और तू बुरा मत मान, चल अब रोना बंद कर दे। नहीं माँ पापा, ये मेरी जगह नहीं है, शायद मेरी जगह तो उस आश्रम में ही है। अब मैं यहाँ पर और नहीं रुकने वाली। मेरे यहाँ रहने से दूसरों को बहुत तकलीफ हो रही है। अब बहुत हुआ माँ, अब मैं यहाँ से जा रही हूँ। क्या?
अरे सुहानी बिटिया, ऐसा कुछ नहीं है, हमारी बात तो सुनो। सुहानी, चुटकी, चुटकी रुक जाओ, हमारी बात तो सुन लो प्लीज चुटकी। फिर सुहानी रोते हुए अपने कमरे में चली जाती है और अपना सामान बांधने लगती है। देखा ना, ये सब तुम दोनों के कारण ही हुआ है। अब जाओ, जाकर उससे माफी मांगो, वरना मैं तुम दोनों को इस घर से बाहर निकाल दूंगी। क्या? भला हम क्यों माफी मांगे उससे? हाँ माँ जी, हमारी तो कोई गलती भी नहीं है। अरे आप लोगों को सुहानी की हरकतें और उसकी नौटंकी समझ में नहीं आती क्या? माफ कीजिए, लेकिन अगर आप दोनों बहुओं को घर से बाहर निकालना चाहती हो तो निकालिए, लेकिन हम दोनों अपना आत्मसम्मान खोकर आपकी उस नौटंकी करने वाली बेटी से हरगिज माफी नहीं मांगेंगे। क्या? अरे इतनी ढीठ कैसे हो सकती हो तुम दोनों? सुहानी, सुहानी रुक जा बेटा, मत जा लाडो, अपनी माँ की बात सुन बेटा। जाने दीजिए मुझे, मत रोकिए। अगर मैं इस घर की बेटी होती तो मेरे साथ कोई इस तरह से बर्ताव कभी नहीं करता। मेरे दिल पर बहुत ठेस पहुंची है माँ पापा, अब मुझे मत रोकिए, मेरा यहाँ से जाना ही ठीक रहेगा। नहीं बच्ची, रुक जा। सभी लोग सुहानी को बहुत रोकते हैं, लेकिन वो किसी की एक नहीं सुनती और घर के बाहर चली जाती है। अब कहानी में आगे क्या होगा जानने के लिए हमारा अगला एपिसोड देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।